हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? मैं रुबीना आप सबका अपने चैनल में welcome कर रही हूँ। और आज मैं आप लोगों के साथ चिली चिकन की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ हेल्दी वे में, जैसे कि आप Weight Loss जर्नी में अपने खा सकते हो, बना के इसको लंच में या डिनर में ले सकते हो। और इसकी रेसिपी आप लोगों ने ही कहा था, बहुत लोगों ने मुझसे कहा था, और कब कहा था, दो या तीन महीने पहले, लेकिन मैं भूल गई थी, मेरे याद ही नहीं था। तो फिर मैं बनाने जा रही थी तो मुझे याद आया, तो मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बनाई है। तो इसको जैसे मैंने बताया कि चाइनीज़ मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं खाती रहती हूँ, बनाती रहती हूँ, लेकिन उसको हेल्दी तरीके से बनाती हूँ, क्योंकि डेली अगर मैदा कॉर्नफ्लोर खाऊंगी तो वेट तो बढ़ेगा, तो उसको मैं हेल्दी तरीके से बनाती हूँ। तो वही रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। उसको मैंने खाया था किनोआ राइस के साथ, तब आप लोगों ने कहा था कि इसकी रेसिपी ज़रूर देना। वैसे चिली चिकन की रेसिपी मैंने दो दो तरह की बना के डाल रखी है, लेकिन ये मैंने थोड़ा सा अलग बनाया था, ग्रेवी वाला, इसलिए कि जैसे चावल से मुझे खाना था, किनुआ से खाना था, तो इसलिए तो मैं इसकी रेसिपी नहीं शेयर कर पाई थी। तो आप लोगों ने मुझसे बहुत ज़्यादा कमेंट करके उस टाइम कहा था, दो महीने पहले की बात है, तो मैं भूल गई थी। तो आज आप लोगों के साथ वही रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, तो चलो आप लोग देख लो रेसिपी।
तो इसके लिए देखिए मैंने चिकन ब्रेस्ट ले लिया था। तो इसको आप क्या करो, धुल के अच्छे से फ्रीज़र में रख दो थोड़ी देर के लिए, तो ये थोड़ा टाइट हो जाता है ना, तो काटने में आसानी हो जाती है। तो इसको स्ट्रिप्स में मैं काट रही हूँ, इस तरीके से भी काट सकते हैं, बाकी जैसे गोल गोल भी करके काट सकते हैं। उस टाइप की रेसिपी भी मैंने शेयर कर रखी है, देखूँगी नीचे लिंक डाल दूँगी, वो भी आप चेक कर लेंगे, वो और जल्दी थोड़ी सी बन जाती है। तो ये देखिए इसी तरह से अगर फ्रीजर में रखने से क्या होता है ना, टाइट हो जाता है तो फटाफट स्ट्रिप्स कट जाती है, आप पतले पतले जैसे हम रेस्टोरेंट में खाते हैं उस तरीके से। तो मैं इस तरीके से बनाती हूँ। तो पूरा मैंने एक ब्रेस्ट पीस लिया था बड़ा, तो उसको कट कर लिया है अच्छे से। फिर अब इसमें पहले मैंने धुल के ही रखा था, इसलिए अब बाद में नहीं धुल रही हूँ। तो इसको अब मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट के लिए मैंने नमक डाल दिया है, काली मिर्च डाल दिया है, थोड़ा सा लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया है। अब इसमें चावल का आटा मैं डाल रही हूँ, जैसे मैदा हम डालते हैं या कॉर्नफ्लोर डालते हैं, तो उसकी जगह पे आप चावल का आटा अगर आपके पास है तो आप एक चम्मच या आधा चम्मच डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो उसको स्किप कर सकते हैं। डालने से क्या होता है, थोड़ा सा करारापन आ जाता है, बस ये चीज़ है, जैसे उस पर क्रिस्प जो एक लेयर आ जाती है। लेकिन अगर नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। फिर इसमें मैंने थोड़ा सा विनेगर डाल दिया है, ये सेब वाला सिरका, एप्पल साइडर विनेगर थोड़ा सा डाल दिया है खटास के लिए, ज़्यादा नहीं। फिर इसमें मैं कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ, हल्का सा कलर के लिए, बहुत थोड़ा सा है, क्योंकि मैं लाल मिर्च ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करती हूँ, आप लोग मेरी रेसिपी में देखते ही हो। तो डाल के अब इसको आपके पास टाइम है तो मैरिनेट करने के लिए थोड़ी देर रख सकते हो, नहीं तो फिर हाथ के हाथ भी बना सकते हो। मैं हाथ के हाथ ही बना रही हूँ। और मेरा <laughs> गला अभी तक नहीं सही हुआ, तबीयत जैसे अभी जब जुकाम मेरा नहीं सही हुआ, इसलिए आवाज़ थोड़ी सी भारी हो रही है, मुंह भी थोड़ा सा सूज रहा है, आप लोगों ने देख ही लिया है। पता नहीं कि अब की बार सही नहीं हो रही है, एक हफ्ते से ज़्यादा हो गया, दस दिन से ज़्यादा हो गया है।
तो बस अभी पैन ले लिया, उसमें हल्का सा तेल डाल के उसमें जैसे ब्रश भी कर सकते हो आप, चाहे थोड़ा सा डाल के। मैंने देखा आधा चम्मच डाला है, फिर अब इसी में सारे जो हमने ये मैरिनेट करके स्ट्रिप्स चिकन की रखी है, ये लगा देंगे अच्छे से। फिर बहुत जल्दी पतले पतले स्ट्रिप्स है ही बारीक बारीक एकदम दो मिनट भी नहीं लगता इसको पकने में, फटाफट ही बन जाता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब इसको ऐसे भी खा सकते हो, बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इसमें जानते हैं कुछ भी नहीं है ऐसा कि जिसे अनहेल्दी हो। तेल भी हमने बहुत ही कम यूज़ किया है। वैसे तो मैं इसको एयर फ्रायर में करती हूँ, लेकिन मैंने एयर फ्रायर में दो तीन रेसिपी शेयर करी है। तो लोगों के पास एयर फ्रायर जैसे बहुत लोगों के पास नहीं है तो मुझसे पूछते रहते हैं कैसे बनाएँ। तो इसलिए मैं आसानी की वजह से सबकी इसलिए पैन में ही बनाती हूँ, वरना मैं एयर फ्रायर में ये सब चीज़ें करती हूँ। क्या होता है जो एक दो बूंद हमने इसमें तेल डाला है, जैसे आधा चम्मच, वो भी नहीं लगता है उसमें। और उसमें करारा भी बनता है एकदम, जैसे हम ऑयल में फ्राई करते हैं उस तरीके से एकदम फ्राई हो जाता है करारा करारा एकदम। तो अगर आपके पास एयर फ्रायर है तो उसमें डाल के आप इसको फ्राई कर सकते हैं। फिर उसके बाद आगे वाला प्रोसेस आप उसी तरह से कर सकते हैं जिस तरह से मैं बता रही हूँ। उसमें कम तेल लगेगा, इसमें भी कम ही तेल है, सब मिला के एक चम्मच भी तेल नहीं डला हुआ है। देखिए बस अब इसको एक प्लेट में निकाल के बस अब उसी पैन में मैं थोड़ा सा और तेल डाल रही हूँ, बहुत थोड़ा सा। आप कोशिश करें कि हेल्दी रहे, आप कम चीज़ें इस्तेमाल करें तेल वल, और तेल आप रिफाइंड मत यूज़ करें। मैं वैसे ऑलिव ऑयल इसमें इस्तेमाल कर रही हूँ, सरसों का तेल आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन चाइनीज़ में सरसों का तेल अच्छा नहीं लगता है, तो इसलिए मैं ऑलिव ऑयल कर रही हूँ। मैं सरसों का भी खाती हूँ, ऑलिव ऑयल भी खाती हूँ, तो आप जो भी ऑयल खाते हो आप कर सकते हो। बस अब इसमें एक चम्मच लहसुन अदरक और हरी मिर्च का कटा हुआ वो डाल दिया है, हल्का सा उसको भून लिया है। फिर इसमें छोटे साइज़ की एक प्याज थी, वो बारीक चॉप कर लिया चॉपर में, उसको भी डाल दिया। अब इसको थोड़ा सा भून लेंगे। तेल ज़्यादा नहीं है तो इसलिए बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं होगी, हल्का सा बस कलर आ जाएगा हल्का सा, क्योंकि हम ज़्यादा तेल डालेंगे तभी अच्छे से क्रिस्पी सी ब्राउन होती है प्याज। तो ऐसे बस हल्का से सौते ही करना है, ज़रूरी नहीं है कि आपको एकदम क्रिस्पी करना है प्याज को, बस सौते हल्के से हो जाए, कच्चापन निकल जाए। फिर उसके बाद ये सॉस, इसकी रेसिपी भी मैंने डाल रखी है, आप लोगों ने देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो मैं नीचे इसका भी लिंक डाल दूँगी। ये घर की बनी सॉस है, हेल्दी है, आप इसको ज़्यादा भी इस्तेमाल कर सकते हो डाल के। देखिए मैं चार पाँच चम्मच इसमें डाल दिया है। डाल के अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है, क्योंकि हल्का सा इसको ग्रेवी सा बनाएंगे, चावल के से खाने के लिए ही मैंने बनाया था, तो उसी की रेसिपी आप लोग देखना चाह रहे थे, तो इसलिए मैं आप लोग के लिए ही जैसे बना रही हूँ। वैसे मैं प्लेन ही खाऊंगी, चावल और नहीं खाऊंगी, क्योंकि मेरे पास किनुआ ख़त्म हो गया है। किनुआ के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है।
फिर इसमें थोड़ा सा और मैंने ये अब हम जैसे ग्रेवी में एप्पल साइडर विनेगर डाल दिया हल्का सा खटास के लिए, और थोड़ी सी नमक डाल दिया और थोड़ा ब्लैक पेपर डाल देंगे, डाल के इसको मिक्स कर देंगे। और अगर चाहो आप तो थोड़ा सा इसमें सोया सॉस डाल सकते हो, जैसे उसके लिए कलर के लिए, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ। इसको जब हेल्दी बन बन रहा है तो क्यों है अनहेल्दी करना, तो इसलिए मैं नहीं डालती हूँ। लेकिन थोड़ा सा डालने से उतना हेल्दी अनहेल्दी नहीं होगा। आप चाहो तो थोड़ा सा डाल सकते हो फ्लेवर और कलर के लिए, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ। फिर इसमें देखिए शिमला शिमला मिर्च और प्याज, इसको भी मैंने स्ट्रिप्स में ही काट रखी है लंबी लंबी, जैसे चिकन काट रखा है उसी तरीके से। इसको डाल के इसमें इसको भी एक मिनट के लिए मसालों के साथ ही पका लेंगे। इससे थोड़ी सी सब्जियां पक जाएगी। फिर उसके बाद मैं इसमें चिकन डालूँगी। हल्का सा ही पकाएंगे, ज़्यादा पकाएंगे नहीं, सब्जियां पक जाती है ना चाइनीज़ में तो वो टेस्ट नहीं आता है, कच्चे कच्ची रहती है, क्रंच रहता है, बस हल्का सा जैसे उसका कच्चापन निकल जाए इतना करना है बस। मैं इसको एक मिनट ही कर रही हूँ। बाकी जो चिकन जैसे सौते करके रखा था इसमें डाल देंगे, डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसमें थोड़ा सा पानी और मैं डाल रही हूँ हल्का सा ग्रेवी के लिए, थोड़ा सा ही। बाकी जब हम चिली पनीर बनाते, चिली चिकन या पनीर बनाते हैं तो फिर ग्रेवी में हम कॉर्नफ्लोर डालते हैं उसको गाढ़ा करने के लिए। तो इतना ज़्यादा हमें जैसे पानी नहीं डालना है कि इसको गाढ़ा करने की ज़रूरत पड़े, बस थोड़ा सा आप इसको डाल दीजिए। देखिए हल्का सा जैसे लस लसापन रहे, बस इतना ज़्यादा नहीं। इसको चावल के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और बहुत अच्छे से घुल मिल भी जाता है। तो आप इसको जैसे ब्राउन राइस के भी साथ खा सकते हैं अगर वाइट राइस नहीं खा रहे हैं। मैं तो अब खाती हूँ तो इसको ब्राउन राइस के साथ खा सकते हैं या तो फिर किनवा राइस के साथ खा सकते हैं, जैसी आपकी मर्ज़ी। बस तैयार है, गैस बंद कर देंगे। तो ऊपर से धनिया डाल दीजिए, अगर आपके पास स्प्रिंग अनियन है तो वो डाल के आप सर्व कर सकते हैं। देखिए मैं दो जैसे ज़्यादा बनाई हूँ, दो सर्विंग आराम से है इसमें। तो एक मैं अपने लिए निकाल रही हूँ, एक जैसे अपने हस्बैंड के लिए, तो उनको चावल के साथ मैं दे रही हूँ। तो आप इसको चावल के साथ खा सकते हो या तो फिर ऐसे खा सकते हो, आपकी मर्ज़ी, आपके ऊपर है, आपको जैसे खाना हो। Lunch में ले रहे हो तो आप चावल के साथ ले सकते हो, डिनर में अगर चावल रोटी नहीं खाते हो तो आप खाली खा सकते हो, आपके ऊपर है, आपकी मर्ज़ी, आप अपने हिसाब से खाओ, लेकिन हेल्दी खाओ।
तो रेसिपी आप लोगों ने देख ली, कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। और वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अगर सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, आप लोग नए हैं देख रहे हैं तो मैं आप लोगों को अगली वीडियो में मिलूँगी, अगली रेसिपी में या फिर वीडियो में। अपना ख्याल रखिए और हेल्दी खाइए, हेल्दी रहिए। अल्लाह हाफिज़।